देश की पहली एंटरनेट SUV के तौर पर MG Hector को पेश करने के बाद कंपनी अब MG Hector Plus को लाने की तैयारी कर शुकी है MG Motor India ने भारत में अगले मैंने MG Hector Plus लॉंच करने का एलान कर दिया है कंपनी ने अपने official टोटर अकाउंट पर इसकी जानकारी थी कार लवर्स लंबे वक्त से इस कार का इंतिसार कर रहे है चलिए अब आपको इस कार के specifications और खासियोतों के बारे में बताते है ये कार कंपनी की सबसे पॉप्लर SUV MG Hector से ज्यादा इस्पेसियस है Hector में सिर्फ front और back row है वहीं Hector Plus में 3 row sitting होगी sitting capacity की बात करें तो Hector Plus 6-seater और 7-seater version की साथ उतारी गई है अगर कार की design की बात करें तो ये 3 row version होगा कार को thick LED DRL, R black krill, restless front bumper, headlight और frock lamp cluster के साथ नया लुप दिया गया rear में plus sports नई tell lights, नया design किया हुआ bumper और नया dual exhaust day down मिलता है कार की लंबाई तकरीबन पहले model के ही बराबार आ की जा रही है MPB सेग्मेंट में Hector Plus की टकगर, Toyota and Ubacista, महंद्रा मराजो और मारूती सुचकी, XL6 से होगी Hector Plus की कीमत हेक्टर से करीब 1 लाग रुपए जादा होगी Hector model के according फिलाल इसकी कीमत 12,64,000 रुपए से 17,73,000 रुपए के बीच आती है Company के पास 13,000 गाकों की booking बाकी है जिसमें लगबग 25 ती booking कैंसल हो गई लेकिन अभी भी लगबग हर दिन 50 कारों की विक्री के order मिल नहें Company से जुड़ लोगों के मताबिक ये कार चुलाई के दूसरे सब्ता में लाउंच हो सकती है